हेलो स्टूडेंट, आप लोग कई बार ये सुनते होंगे रुपी और डॉलर के बीच में एक्सचेंज रेट, इस करेंसी और इस करेंसी के बीच में एक्सचेंज रेट, डॉलर ज़्यादा वैल्यूएबल है, करेंसी उतना ज़्यादा वैल्यूएबल नहीं है जितना कि डॉलर है। तो ऐसा ही एक Current Affairs है इकोनॉमी से रिलेटेड जो है common currency for D eight countries. तो इस Current Affairs से पहुंचने से पहले हम लोग पहले यह जान लेते हैं कि ऐसा कौन-कौन सा टॉपिक है जो ये Current Affairs समझने के लिए आपको इंपॉर्टेंट जानना है, वो सारे कंसेप्ट। साथ ही साथ इस कंसेप्ट से रिलेटेड ऐसे कौन-कौन से टॉपिक हैं जो स्टैटिक पोर्शन में डायरेक्टली क्वेश्चन हिट हो सकते हैं। तो जो फर्स्ट टॉपिक है वो है हमारा एक्सचेंज रेट, दूसरा है टाइप्स ऑफ एक्सचेंज रेट, फिर हम लोग को जानना है डी एट नेशन, ये डी एट नेशन आखिर इसमें कौन-कौन से नेशंस इसमें हैं, साथ ही साथ कॉमन करेंसी। क्या ऐसा भी है कि ये जो Current Affairs है जो डी एट ने बोला कि हमें कॉमन करेंसी चाहिए, तो क्या वाकई में अभी एग्जिस्टिंग में ऐसा कोई कॉमन करेंसी भी है क्या? कुछ देशों का अपना मिलाकर एक कॉमन करेंसी है क्या? तो ये सब हम लोग जानेंगे आज के सेशन में। तो चलते हैं हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यह जानते हैं कि कॉमन करेंसी या फिर एक्सचेंज रेट पहले हम लोग होता क्या है। तो कॉमन करेंसी हम लोग बाद में समझेंगे, पहले हम लोग यह समझते हैं कि एक्सचेंज रेट होता क्या है। देखिए, जब आप अपनी करेंसी को दूसरी करेंसी में एक्सचेंज करते हो, दूसरी करेंसी को बाई करते हो, तो जो डोमेस्टिक करेंसी है, कितना यूनिट डोमेस्टिक करेंसी चाहिए one unit of foreign currency buy करने के लिए। अगर मैं ये बोलूं कि 80 रुपया चाहिए एक डॉलर को परचेज करने के लिए, इसका मतलब यही 80 रुपया मेरा क्या है, एक्सचेंज रेट। तो एक्सचेंज रेट का मतलब होता है ऐसा कौन सा रेट है जिसमें एक करेंसी को किसी दूसरे करेंसी में कन्वर्ट किया जा सके, एक्सचेंज किया जा सके। यह है हमारा एक्सचेंज रेट। जो अभी तक हम पूरे विश्व में, इवन कि इंडिया में, जो एक्सचेंज रेट रिजीम फॉलो किए गए हैं वो तीन हैं हमारे। तो जो सबसे पहला है वो था हमारा फिक्स्ड एक्सचेंज रेट, जिसको कि हम लोग बोलते थे पेगिंग रिजीम। पेगिंग, जब एक करेंसी को किसी दूसरे करेंसी के साथ पेग्ड कर दिया जाता है। जो दूसरा था वो था हमारा फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल बोलो या फिर फ्लोटिंग बोलो, फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट रिजीम दूसरा। और इसी का एक तीसरा पोर्शन आया था जिसको कि हम लोग बोलते हैं हाइब्रिड और मैनेज्ड एक्सचेंज रेट रिजीम। तो हमारे देश में अभी तक तीन प्रकार के एक्सचेंज रेट फॉलो किए जा चुके हैं। राइट now जो हम लोग अभी जिस रिजीम को फॉलो कर रहे हैं वो है हमारा हाइब्रिड या फिर बोलो मैनेज्ड एक्सचेंज रेट। ओके, तो ये था बेसिक इंफॉर्मेशन एक्सचेंज रेट और टाइप्स ऑफ एक्सचेंज रेट। अब हम लोग ये समझते हैं ये जो डी एट नेशन है, ये डी एट नेशन है क्या? तो ये डेवलपिंग एट नेशन है। ये डेवलपिंग एट नेशन है। इन्होंने ये बोला अब इस, इसमें से जो इंपॉर्टेंट लाइन ये है, किसने एक्चुअली बोला, the prime minister of Bangladesh. तो बांग्लादेश ने यह बोला कि ऐसा करें कि ये जो हम लोग आठ कंट्री है, डेवलपिंग एट नेशन है, इस डेवलपिंग एट नेशन आपस में मिलकर एक करेंसी बना रहे, एक कॉमन करेंसी बना लें। अब कॉमन करेंसी से बेनिफिट क्या होता है हम लोग को यह समझना है। मैं नेक्स्ट के स्लाइड में मैं लाया हूं कि कॉमन करेंसी का बेनिफिट क्या होता है। ओके, तो अब हम लोग ये जो Current Affairs है समझ सकते हैं। The prime minister of Bangladesh suggested that the Muslim country of D eight grouping should introduce a common currency like euro of the European. तो जो यूरोपियन नेशन है उस यूरोपियन नेशन में अभी भी अभी भी ऐसे बहुत सारे ग्रुप हैं जहां पे कई सारे देश शामिल हैं और उनके अभी कॉमन करेंसी है, जिसमें से एक एग्जांपल है वो है आपका यूरोपियन यूरोपियन यूनियन। और उस यूरोपियन यूनियन के जो अपनी खुद की करेंसी है वो है यूरो। आपको पता होना चाहिए कि ये यूरो ये वो करेंसी है जो आईएमएफ के बास्केट में, एसडीआर के बास्केट में यूरो शामिल है, आईएमएफ के बास्केट में यूरो करेंसी शामिल है। ओके, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कि एसडीआर में कौन कौन से करेंसी है, तो एसडीआर में आपके डॉलर है, येन है, यूरो है, आपके युहान है और पाउंड स्टर्लिंग है। पांच करेंसी शामिल होते हैं एसडीआर के बास्केट में। और एसडीआर किसका पार्ट होता है? फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। ठीक है, तो ये बोला प्राइम मिनिस्टर ऑफ बांग्लादेश ने बोला बोला कि हम लोग क्या करते हैं, जो जितने भी मुस्लिम कंट्रीज है of the D eight nation, ये सभी लोग मिलकर हम लोग एक कॉमन करेंसी अडॉप्ट करते हैं। तो what is D grouping, what is the D grouping? The D eight commonly referred as a developing eight is a cooperative organisation focused on development among Bangladesh. तो क्वेश्चन आपसे ये बनेगा कि डी एट में आखिर ये डी एट में कौन कौन से देश शामिल हैं। ठीक है, तो डी एट में अगर हम बात करेंगे तो सबसे नंबर वन पे बांग्लादेश है, दूसरा आपका इजिप्ट है, इंडोनेशिया है, ईरान है, मलेशिया है, नाइजीरिया है, पाकिस्तान है और तुर्की है। ये एट नेशन जो हैं वो डी एट में शामिल हैं। Okay, the establishment of D eight organisation for economic cooperation was announced officially through the Istanbul Declaration of Summit of Head of State Government on June 15, 1997। कह सकते हैं 1997 में ये डी एट का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, जिसका कि हे, जो हेडक्वार्टर है वो इस्तांबुल तुर्की में है। तो ये था हमारा डी एट के बारे में इंफॉर्मेशन। अब हम लोग ये समझते हैं कि एडवांटेज ऑफ कॉमन करेंसी। देखिए कॉमन करेंसी का एडवांटेज क्या है, एक सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है कि कन्वर्जन करने की जरूरत नहीं पड़ती है।
जैसे होता क्या है कि अगर हम कोई चीज़ परचेज करते हैं, अगर हम कोई इंपोर्ट आइटम करते हैं, परचेज करते हैं, तो मुझे डॉलर में पे करना पड़ता है, और जो डॉलर और करेंसी, इंडियन करेंसी के बीच में जो गैप है, ये गैप कंटिन्यूअसली बढ़ता चला जा रहा है। तो ये एक्सचेंज रेट काफ़ी महंगा हो जाता है, जिससे इंपोर्ट करना महंगा हो जाता है। तो जो इंपोर्ट है वो सस्ता करना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ये जो डी एट नेशन वाले हैं ये चाहते हैं कि उनका जो एक इंपोर्ट हो वो इंपोर्ट सस्ता हो जाए। एटलीस्ट कम से कम ये जो एट नेशन है इनके आपस में आपस में जो इंपोर्ट है ये इंपोर्ट कम से कम सस्ता हो जाए। क्लियर है? एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। अब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हर देश चाहता है कि ये इन्वेस्टमेंट राइज हो। अब ये राइज हो, होने के लिए होने के लिए मतलब ऐसा होना चाहिए कि ट्रांसपेरेंसी दिखनी चाहिए। इसके लिए भी कॉमन करेंसी होना जरूरी है। तो देखिए जरा कौन कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो सबसे नंबर वन है कि elimination of currency, elimination of currency exchange rate. कहीं भी आपको एक्सचेंज करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगा। एक कॉमन करेंसी, आप आप अपने पॉकेट में पैसा रखते हो सौ रुपया और पूरी इंडिया घूम लेते हो और वो सौ रुपया यूज हो जाता है। उसी तरीके से जितने भी डी एट नेशन है, ये सारे डी एट नेशन वाले एक ही करेंसी से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कर सकते हैं। प्राइस ट्रांसपेरेंसी हो, enhance economic stability, economic stability maintain रहेगा, इंक्रीज फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, इससे उस देश में एफडीआई राइज करेगा। Less dependency on the US dollar, हमें यूएस डॉलर पे डिपेंडेंट होने की जरूरत नहीं रहेगी। तो कहीं ना कहीं ये कॉमन करेंसी की जो मांग की जा रही है, वो मांग अगर की जा रही है तो उनके बिहाफ में अगर उस देश के बारे में बात की जाए तो उनके लिए कहीं ना कहीं बेनिफिशियल हो रहा होगा, तभी वो ऐसा बात बोल रहे होंगे। और ऐसा नहीं है कि ये कोई पहली बार बोल रहे होंगे, इस अभी भी एग्जिस्टिंग है। कुछ ऐसे भी देश हैं जिन देशों के अपने खुद के करेंसी कॉमन करेंसी है। हम लोग देखते हैं कौन कौन से देश हैं जिसके अपने खुद खुद के करेंसी हैं। तो देखिए यूरोजोन, जो यूरोपियन यूनियन है, उनकी करेंसी कौन सी है? यूरो है। ईस्ट अफ्रीकन कम्युनिटी, उसमें कौन सा है? ईएसी है, ईस्ट अफ्रीकन सीलिंग है। West African Economic and Monetary Union, उनमें कौन सा है? सीएफए है, सीएफए फ्रांस है। कैरिबियन कम्युनिटी, इसमें ईस्टर्न कैरिबियन डॉलर है। Gulf Cooperation Council GCC, Gulf Currency Union, ये प्रपोज्ड है, मतलब ये ऑलरेडी प्रपोज्ड है, आने वाले वक्त में हो सकता है कि इनका खुद का करेंसी हो जाए। तो ये था कॉमन करेंसी। तो आपको क्या क्या याद रखना है? एक्सचेंज रेट याद रखना है, आपको टाइप्स ऑफ एक्सचेंज रेट याद रखना है, डी एट नेशन कौन सा है, और साथ से साथ आपको ये याद रखना है कि जो लिसन कॉमन करेंसी होता है तो उसके क्या-क्या एडवांटेज हो सकते हैं, और अभी एग्जिस्टिंग में कौन-कौन से ऐसे यूनियन हैं, ऐसे कौन-कौन से, अ, ग्रुप ऑफ नेशन हैं जिनके अपने खुद के कॉमन करेंसीज हैं। ओके, तो ये था फर्स्ट Current Affairs. जो दूसरा है वो है हमारा डिजिटल मार्केट एक्ट। ये जो डिजिटल मार्केट एक्ट है ये एक्चुअली में हमारे इंडिया से रिलेटेड नहीं है, ये फॉरेन का न्यूज़ है जो कि जानना आपके लिए ज़रूरी है। क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे पूछ सकता है कि ये डिजिटल मार्केट एक्ट एक्चुअल में है तो क्या है। सुनिएगा, पहले जो न्यूज़ है हम लोग वो सुनते हैं। The European Union recently launched investigation into Alphabet, Apple and Meta for potentially breaching the Digital Market Act. देखिए, जो यूरोपियन यूनियन है वहां पे बना हुआ है digital market act. Digital market act बना हुआ है जहां पे डेटा से रिलेटेड कुछ कंसेप्ट हैं, डेटा से रिलेटेड कुछ ऑब्लिगेशंस हैं जो कि प्रत्येक कंपनी को फॉलो करना पड़ता है। और कहीं ना कहीं इस जो एक्ट को ब्रीच किया गया था, कुछ कंपनी के द्वारा ब्रीच किया गया था, जिसके वजह से उन कंपनियों के अगेंस्ट में इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ और इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ, वही हमारा न्यूज है डिजिटल मार्केट एक्ट। क्लियर है? अब इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हुआ वो है आपका डीएमए, डिजिटल मार्केट एक्ट क्या है, गेट कीपर्स। गेट कीपर समझना है, क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा कि ये गेट कीपर क्या है, ये वॉचमैन नहीं है, ये गेट कीपर क्या है। इसमें छह कंपनीज को ही बोला गया है, गेट कीपर बोला गया है, company under the gate keeper. ये हम लोग चलिए समझते हैं। I hope so कि ये Current Affairs आपको समझ में आ गया होगा। About digital market act, Digital Market Act is a key component of the Union, uh, European Union digital strategy aimed at regulating the gatekeepers to ensure fair competition and innovation in digital market. मतलब क्या, ये जो गेटकीपर्स कंपनी है, इन कंपनियों के बीच में, कंपनियों के बीच में जो कंपटीशन हो, ये कंपटीशन बिल्कुल फेयर हो। कहीं भी किसी भी टाइप का जो लॉ है, डिजिटल लॉ है, ये डिजिटल लॉ ब्रीच ना हो, यही है हमारा डिजिटल मार्केट एक्ट है। अब यूरोपियन यूनियन में गेट कीपर बनाया गया, गेट कीपर बनाया गया सिक्स कंपनी को, सिक्स कंपनी को कंबाइंडली बनाया गया कि आपको बोला गया है gate keepers, you are the one of the company of the gate keepers. तो वो गेट कीपर्स क्यों इनको बोला गया और कौन-कौन से कंपनी है जो गेट कीपर में शामिल हैं।
In 2023 European Union designated 6 companies as a gatekeeper under the act meaning, इसका मतलब क्या है? They were big and powerful enough to warrant extra regulation, मतलब इन लोगों पर एक्स्ट्रा रेगुलेशन की जरूरत है, ठीक है, उनको बोला गया गेटकीपर्स। तो गेटकीपर्स में हैं कौन-कौन से? तो अल्फाबेट कंपनी है। आपसे ये कम क्वेश्चन पूछा जा सकता है गेटकीपर्स में कौन-कौन शामिल है, तो गेटकीपर्स में एक अल्फाबेट शामिल है, अमेजन कंपनी है, एप्पल है, मेटा है, माइक्रोसॉफ्ट है और टिकटॉक ऑनर बाइट डांस। तो ये आपके गेटकीपर्स के कंपनी है जो क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली पुचअप पुटअप किए जा सकते हैं। तो ये रहा हमारा आज का Current Affairs. आपको Current Affairs से रिलेटेड या फिर कोई भी स्टैटिक पोर्शन में प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन पे लिख सकते हैं। मैं अगले सेशन में या फिर मैं एक अलग से ही एक सेशन बना लूंगा जिसमें वो स्टैटिक पोर्शन में आपका बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर कर दूंगा। सो, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट Current Affairs में। Thank you.